एक ईमानदार rickshawwala रोज की तरह अपनी rickshaw लेकर जाने की तैयारी में होता है। तभी उसे एक कॉल आता है, लेकिन उसका phone खराब हो चुका था, इसलिए उसके स्पीकर से आवाज़ भी नहीं आ रही थी। तभी वह आज नया phone लेने की ठान लेता है, लेकिन तभी उसकी बीवी उसे याद दिलाती है कि बच्ची के स्कूल की फ़ीस भरनी है और साथ ही साथ बच्ची की ट्रिप जाने वाली थी, उसके भी पैसे भरने होते हैं। तब rickshawwala नया मोबाइल लेने का विचार बाजू में रखकर बच्ची को स्कूल में छोड़ता है और अपनी सवारी उठाने जाता है, लेकिन उसे एक मोबाइल का बड़ा सा दुकान दिखता है। तब उसे रहा नहीं जाता और वह दुकान में जाकर मोबाइल की कीमत पूछता है, लेकिन उसे याद आता है कि उसके बच्चे की फ़ीस भरनी है। तब वह दुकान से वापस आता है और उसे एक सवारी मिलती है, लेकिन उसकी rickshaw चालू होने का नाम ही नहीं लेती और बड़ी ही मुश्किल से rickshaw चालू होती है। तब आदमी उन्हें उनकी जगह पर छोड़ देता है और वापस जा रहा होता है। तब उसे उसके ऑटो में एक नया phone दिखता है जो कि लोग भूल गए थे। तब rickshawwala मोबाइल वापस करने के बारे में बहुत सोचता है, लेकिन वह मोबाइल घर ले जाता है और खाना खाते समय वह अपनी बच्ची के मुँह से सुनता है कि मेरे पापा बहुत ईमानदार हैं। तब rickshawwala खाना छोड़कर पहले मोबाइल वापस करने जाता है।